एपिसोड के स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं हाजिमे उस एनर्जी वाले लाइट से बच जाता है, पर वो लावा में गिरने लगता है। यूई अपने पावर से उसे बचा लेता है और उसे एक साइड पे ले आके उसे होली वाटर पिलाता है ताकि वो खुद को हील कर सके। यूई को बहुत सारी चीज़ें याद आता है जहाँ पे हाजिमे ने उसे बचाया था। यूई जब ये सब सोच रहा था तब वो नोटिस करते कि उन दोनों के ऊपर कोई अटैक करने वाला है। तभी जो टिया है वो अपने पावर से एक शील्ड बना देता है उन दोनों के ऊपर। यूई अपने पावर से एक शील्ड बनाता है। सिया हाजिमे की मदद करने के लिए आगे बढ़ता है, पर टिया उसे रोकता है और कहता है तुम मेरे अगर डिफेंस को छोड़ के जाओगे तो तुम भी नहीं बचोगे यहाँ पे। कुछ समय अटैक होने के बाद जो अटैक है वो रुक जाता है। यूई हाजिमे के ओर देखता है, तभी यूई को एक वॉइस सुनाई देता है जो होता है डिमंस के जनरल का। डिमंस का जो जनरल है वो कहता है यहाँ पे छुप के बैठना ये एक अच्छा आइडिया था। डिमंस का जनरल कहता है वो यूरेनस के डायरेक्ट अटैक से कैसे बच गया। डिमंस का जनरल हाजिमे से पूछता है तुम कौन हो और तुमने कितने एज का गॉड के मैजिक सीखा है। हाजिमे एक हल्की सी वॉइस पे कहता है तुम सवाल करने से पहले अच्छे से अपना इंट्रोडक्शन क्यों नहीं देते? तुम डिमंस के पास क्या मैनर्स नहीं है? हाजिमे उठता है। हाजिमे के उठने के बाद टिया और सिया आके हाजिमे से पूछता है कि क्या वो ठीक है। डिमंस का जनरल कहता है जो मरने वाला है मैं ज़रूरी नहीं समझता कि उसे मैं अपना इंट्रोडक्शन दूं। हाजिमे कहता है परेशान मत हो, मैं तो बस ट्रॉप्स के साथ खेल रहा हूँ, मुझे असलियत में तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। वैसे आपके दोस्त का हाथ कैसा है? मैं उम्मीद करता हूँ कि उसे नया स्टाइल पसंद आएगा। हाजिमे के ये सारे बातें सुन के डिमंस का जनरल कहता है मेरा नाम है फ्रीड बागवा, हम इसको फ्रीड कह के बुलाएंगे। फ्रीड कहता है मैं गॉड प्रेरित हूँ और मैं दूसरे लोगों को गॉड की सज़ा देता हूँ। हाजिमे कहता है तुमने जब से गॉड मैजिक पावर को पाया है तब से तुमने खुद को एक कहना स्टार्ट किया है। फ्रीड कहता है तुम तेज़ हो, जब से मैंने गॉड एज पावर हासिल किया है मेरे गॉड ने मुझसे डायरेक्टली बात किया था, मैं इसीलिए देवताओं की इच्छा पूरी करने के लिए मैं कुछ भी सेक्रीफाइस कर सकता हूँ और तुम्हारा ज़िंदा रहना उसके लिए परेशानी है, इसीलिए मैं अपनी सारी ताकतों से तुम्हें हटा दूंगा। हाजिमे एक स्माइल देता है और कहता है वो मेरा लाइन था। फ्रीड कहता है क्या? हाजिमे कहता है तुम मेरे रास्ते में खड़े हो, इसका मतलब तुम मेरे दुश्मन हो। हाजिमे गन पॉइंट करके कहता है, मैं अपने दुश्मनों को मार देता हूँ। हाजिमे के फायर करते ही यूई, टिया, सिया सब फ्रीड के ऊपर अटैक कर देते हैं। फ्रीड एक डिफेंसिव शील्ड बना के कहता है, तुमने क्या सोचा था कि मैं सिर्फ अपने साथ ड्रैगन ही लाया हूँ? इस डिफेंस के अंदर इजीली आना मुश्किल है। अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि मैंने जो ताकतें हासिल किया है वो गॉड की ताकत है। मैं अंत की कामना करता हूँ और मैं स्वर्ग और अर्थ पे चलता हूँ। मेरे हाथ कुछ भी नहीं पहुँचते और सपनों से आगे निकल जाते हैं। हाजिमे को इसकी फालतू की बकवास सुन के गुस्सा आता है और वो अपने रॉकेट लॉन्चर से अटैक कर देता है उसके शील्ड के ऊपर। फ्रीड अपने ड्रैगन के साथ टेलीपोर्ट होता है। सिया हाजिमे को कहता है संभल के रहने के लिए। हाजिमे देखता है उसके पास ही फ्रीड खड़ा है। फ्रीड का जो ड्रैगन है वो हाजिमे के ऊपर एक अटैक करता है। उस अटैक की पावर इतना ज़्यादा है कि हाजिमे उस अटैक को रोकने के चक्कर में वो पीछे धकेल दिया जाता है। साथ ही साथ जो दूसरे ड्रैगन थे वो यूई, टिया, सिया के ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर देते हैं। टिया मन में कहता है, मैं खुद को इतना संतुष्ट कैसे होने दिया। टिया हाजिमे की ओर देखते और कहता है, मास्टर अभी भी इंसान है, उसे अभी भी चोट लग सकता है और एक गलती उसे उसी वक्त मार सकता है, तो मैं क्या कर सकता हूँ। टिया का हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पे टिया का फादर टिया से कहता है, तुम्हें सर्वाइव करना होगा। टिया का फादर कहता है, अब से ड्रैगन बोन को बाहर के दुनिया से छिपना होगा। ड्रैगन बोन अब गॉड के दुश्मन है। अगर ये लीक हो जाता है कि हम में से कोई बच गया है तो वो लोग ज़रूर हमें मारने के लिए एक बड़े पैमाने पे शिकार स्टार्ट कर देंगे। टिया कहता है, तो मैं क्या हमेशा के लिए छिपा रहूँ? टिया का फादर कहता है, नहीं, तुम्हें सिर्फ तब तक छुपना है जब तक सही टाइम नहीं आ जाता है। टिया अपने पास्ट के ये सारे बातें याद करके कहता है, हम ड्रैगन बोन हैं। सीन अब हाजिमे के ऊपर शिफ्ट होता है। हाजिमे कहता है, ये कैसी ताकत है, मैं अपने पैर ज़मीन पे भी खड़ा नहीं कर पा रहा हूँ। हाजिमे कहता है, नहीं, ये लिमिट ब्रेक कर चुका है। हाजिमे को वो अटैक दूर पटक देता है। हाजिमे खुद को संभालता है पर वो ड्रैगन दोबारा अटैक करता है। हाजिमे अपने रिंग के मदद से खुद का डिफेंस करता है। हाजिमे अपना डिफेंस और अटैक करते हुए फ्रीड की ओर बढ़ने लगता है। फ्रीड ये देख के कहता है, मैं कितना करीब हूँ पर फिर भी मैं आखिरी अटैक नहीं कर सकता। फ्रीड जब ये सब कह रहा था तभी फ्रीड के ऊपर टिया पीछे से अटैक करता है और फ्रीड जब खुद को संभालता है और देखता है तो वो शॉक हो जाता है, क्योंकि टिया उस टाइम पे अपने ब्लैक ड्रैगन फॉर्म में था। फ्रीड कहता है, ड्रैगन बोन तो मिटा दिए गए थे। टिया कहता है, अब मैं तुम्हें और मेरे मास्टर को चोट पहुंचाने नहीं दूंगा। टिया अपने ड्रैगन ब्रीथ से अटैक करता है।
फ्रीट का भी ड्रैगन अपने ड्रैगन ब्रीथ से अटैक करता है, पर टिया का जो ड्रैगन ब्रीथ है वो ज़्यादा पावरफुल था। फ्रीट कहता है, मैंने कभी उम्मीद नहीं किया था कि मैं ऐसे जगह पे एक ड्रैगन बोन सर्वाइवल को देखूंगा। मेरे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। ये बहुत ही ख़तरनाक है, पर मैं इस पूरे जगह पे मैजिक का इस्तेमाल करूंगा। फ्रीट एक मैजिक इस्तेमाल करने ही वाला था, तभी हाजिमे पीछे से आके गन से फायर करता है, जिसे फ्रीट रोकने की कोशिश करता है पर वो रोक नहीं पाता। हाजिमे अपने गन से उसे डैमेज देता है और उसे दूर फेंक देता है। हाजिमे उड़ के उसके पास जाता है उसको मारने के लिए, पर वो गायब हो जाता है वहीं पे। दूसरे साइड टिया अपने ड्रैगन ब्रीथ से उस ड्रैगन को दूर हटने के लिए मजबूर कर देता है। अब हाजिमे फ्रीट को मारने के लिए आगे बढ़ता है, पर तभी उसके मुंह से खून निकलने लगता है। हाजिमे कहता है, नहीं, अब मेरा टाइम ख़त्म हो गया है, और वो नीचे गिरने लगता है। तभी जो टिया है वो उसे बचा लेता है। फ्रीट हाजिमे को देखते हैं वो ज़ख्मी है, पर वो अटैक करने से भी डर रहा था इस बार। फ्रीट मन में कहता है, बहुत ही ख़तरनाक कॉम्बैट, और इसके जो मदद कर रहे हैं जो लड़कियां, वो भी बहुत ही ख़तरनाक है। एक ड्रैगन बोन को विलुप्त माना जाता है। एक मैजिक यूज़र जो बिना एंचेंट और बिना मैजिक सर्कल कास्ट किए मैजिक कर सकता है। एक ऐसा रैबिट जिसके पास इंसानों से भी ज़्यादा खतरनाक ताकत है और एक भविष्य देखने की ताकत रखता है। मैंने कभी उम्मीद नहीं किया था कि मुझे धमकी दिया जाएगा और मेरा ये हाल होगा इस गॉड पावर के साथ भी। अगर मैं वो ना होता जिसने पहले उसके ऊपर अटैक किया है तो मैं शायद अब तक हार चुका होता। हाजिमे एक हल्की सी वॉइस पे कहता है, तुम क्या एक्टिंग कर रहे हो ऐसा कि जो तुम जीत चुके हो? मैं अभी भी इस लड़ाई के अंदर हूँ। फ्रीट कहता है, मुझे यकीन है पूरा कि ये तुम ही हो। तुम्हारे अंदर अभी भी मुझे मारने की हिम्मत बहुत ही ज़्यादा है। शायद से तुम्हारा सबसे खतरनाक साइड तुम्हारा कॉम्बैट एबिलिटी नहीं है, बल्कि मारने का अनस्टॉपेबल इरादा तुम्हारा। नहीं, शायद से तुम्हारा जिंदा रहने की इच्छा ज़्यादा। मैं इस रणनीति को इस्तेमाल नहीं करना चाहता था। मुझे लगता है तुम जैसे खतरनाक एक योद्धा को मारने के लिए इतना सेक्रीफाइस तो चलता ही है। हाजिमे कहता है, तुम किस बारे में बात कर रहे हो? हाजिमे के ऐसा कहते ही हाजिमे के आसपास की जगह हिलने लगता है और लावा का जो लेवल है वो बढ़ने लगता है। फ्रीट वहाँ से भागने लगता है। तभी फ्रीट भागते हुए कहता है, मैं कॉर्नर स्टोन को डिस्ट्रॉय कर रहा हूँ। हाजिमे कहता है, कॉर्नर स्टोन? फ्रीट कहता है, तो तुमने नोटिस नहीं किया? तुम्हें कुछ नहीं लगा अजीब सा इस लावा के बारे में? द ग्रैंड ग्रीन वॉल्केनो एक तरीके से सक्रिय वॉल्केनो है। तो गाइस यहाँ पे एक बात सीधी सी बनता है, वो है यहाँ पे अभी फ्रीट और जो हाजिमे खड़े हैं जिस वॉल्केनो के अंदर, ये वाला वॉल्केनो एक ऐसा वॉल्केनो है जो कभी भी अपने मर्जी से फट सकता है। फ्रीट कहता है इस वॉल्केनो का फटने का कोई भी आज तक रिकॉर्ड नहीं है। फ्रीट अपने हाथ पे एक चीज़ लेके कहता है मैग्मा चेम्बर को कंट्रोल करने वाला कुछ है। हाजिमे कहता है तुम अब उस जगह का जो वॉल्केनो का ऊपर का हिस्सा है वो खुलने लगता है। फ्रीट कहता है तुम ग्रेट लैबरिंथ के साथ यहीं पे डिस्ट्रॉय हो जाओगे। एक कह के फ्रीट वॉल्केनो से भाग जाता है। हाजिमे उठता है, उठ के वो टिया के पास जाता है और कहता है तुम इसे लो और यहाँ से निकल जाओ। हाजिमे इसे लो का मतलब कह रहा है उसके पास जो रिंग है उसके बारे में। टिया कहता है मास्टर क्या आप मुझे अलग कर रहे हो? हाजिमे कहता है टाइम नहीं है, मैं एक बार कहूँगा। हाजिमे कहता है मैंने अभी तक कुछ भी नहीं छोड़ा है, पर मैं एक दिन एज ऑफ गॉड मैजिक को हासिल करूँगा और उस आदमी को छोड़ूंगा नहीं। स्टील स्टोन को जाके आकंजी डिलीवर करना है क्योंकि मैंने प्रॉमिस किया है और ये काम मैं अकेले नहीं कर सकता, तो इसी वजह से मुझे तुम्हारी मदद चाहिए होगा। तुम वो हो जो जल्दी से सारे ऑब्स्टिकल को पार करके वापस जा सकते हो आकंजी, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए टिया। टिया मान जाता है, तो इसी वजह से हाजिमे अपना जो रिंग है वो टिया को दे देता है और कहता है ये मैसेज तुम काउड़ी और म्यू को दे देना कि हम फिर मिलेंगे। ये सब सुनने के बाद टिया उड़ने लगता है और उड़ के वॉल्केनो से बाहर निकलने लगता है। और जब टिया बाहर निकल रहा था तब टिया के ऊपर दूसरे ड्रैगन्स अटैक करते हैं। तब यूई और सिया दोनों मिलके टिया की मदद करते हैं ताकि वो निकल सके यहाँ से। टिया उन दोनों की मदद से वो निकलने लगता है वॉल्केनो से। टिया जब वॉल्केनो से निकल रहा था तब फ्रीड उसके ऊपर अटैक करता है, पर टिया हाजिमे के दिए गए रिंग से वो यहाँ से निकल जाता है और जाते वक्त वो फ्रीड के मुंह के ऊपर कुछ बम फोड़ देता है। हम लोग अब अंका जी को देखते हैं। अंका जी के अंदर अचानक आसपास की जगह हिलने लगता है और सबको पता चल जाता है कि वॉल्केनो फटने वाला है। अब हम लोग दूसरे साइड कैसल के अंदर प्रिंसेस को देखते हैं जो सोच रहा था कि उसने अपने फादर को रोकने की कोशिश किया था। प्रिंसेस अपने फादर से पूछा था कि वो कहाँ जा रहे हैं, पर जो किंग है वो कुछ रिप्लाई नहीं देता। यहाँ तक कि जो नाइट्स थे वो भी बहुत ही अजीब से हरकत कर रहे थे। प्रिंसेस जब ये सारे बातें सोचते हुए जा रहा था तब प्रिंसेस को शिजुकू मिलता है और वो देखता है कि वो ट्रेनिंग कर रहा है। शिजुकू इस बात को सोचते हुए ट्रेनिंग कर रहा था कि वो लैबरिंथ के अंदर किस तरीके से एक डीमन के पास वो पिट गया था। शिजुकू जब ट्रेनिंग कर रहा था तब वो नोटिस करता है कि उसके पास एक कैट आया है।
वो उस कैट को देख रहा था, तभी उसको बहुत ही वो क्यूट लगता है वो कैट। शिजुकु उस कैट को देख के अजीब से हरकतें कर रहा था और वो कैट जब जाने लगता है तो शिजुकु पूछता है कि उससे तुम कहाँ जा रहे हो। तभी वो अपने पीछे प्रिंसेस को देखता है और बहुत ही ज़्यादा शर्मा जाता है। कुछ समय बाद का हम सीन देखते हैं जहाँ पे जो शिजुकु है वो कहता है तो कैसल के जो ऑफिशियल्स और चर्च के लोग हैं उनका कहना क्या है। प्रिंसेस कहता है वो लोग ये कह रहे थे कि कॉकी को और भी ज़्यादा शक्तिशाली होने की ज़रूरत है क्योंकि फाइट उनका डिमांड के साथ है और ये उनको जल्दी करना होगा। शिजुकु कहता है और नाकामू के बारे में? प्रिंसेस कहता है ये अभी तय नहीं हुआ है पर नागामू को लेके ये लोग कुछ डिस्कस कर रहे हैं कि उसके लेके कुछ ब्रांडिंग होगा। सीन चेंज होता है और हम लोग कुछ लड़के को देखते हैं जो सीजन वन के अंदर हाजिमे को मारने की कोशिश किया था। ये लड़का हाजिमे के जिंदा बच जाने से बहुत ही ज़्यादा गुस्से में है और वो जब बकबक कर रहा था तभी उसको किसी की वॉइस सुनाई देता है। वो वॉइस कहता है क्या तुम खुश नहीं हो इससे? तुम्हारे प्यारे प्रिंसेस को तुम्हारे आंखों के सामने से ले जाया गया है। वो लड़का कहता है भाग जाओ यहाँ से, वो जिंदा है और मेरे पास कोई रीज़न नहीं है कि मैं तुम्हारी बात मानूं। वो वॉइस कहता है तो क्या तुम उसे नहीं चाहते? वो लड़का कहता है कि क्या? वो वॉइस कहता है कि मैं तुम्हें वो ला के दे सकता हूँ, पर फिर भी वो बच गया है, इससे ये नहीं बदल जाता कि तुमने उसे मारने की कोशिश नहीं किया है। वो वॉइस कहता है अगर मेरे पास कोई तरीका होता तो मैं अपने क्लासमेट के ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगाता। वो लड़का कहता है क्या तुम मुझे ब्लैकमेल कर रहे हो? वो वॉइस कहता है नहीं, मैं तुम्हें ब्लैकमेल नहीं कर रहा हूँ, इसके लिए मैं तुम्हें पसंद करता हूँ क्योंकि ये एक ट्रेड है, तुम्हें जो चाहिए वो तुम्हें मिलेगा और मुझे जो चाहिए वो मुझे मिलेगा। वो वॉइस कहता है चलो इसे पूरा करते हैं, उसके बाद तुम्हारे सारे जो इच्छाएं हैं वो पूरे हो जाएंगे। हम लोग दूसरे साइड अब कावड़ी को देखते हैं और यहीं पे ये जो एपिसोड है वो ख़त्म हो जाता है।